आफ्टरनून। तो आज साइंस का नेक्स्ट चैप्टर है, क्लास सेवेंथ का, फाइबर टू फैब्रिक। तो एक बार सारे कनेक्ट हो जाओ, फिर शुरू करते हैं। इसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं कि कैसे एक चीज़ से फैब्रिक बनता है। मतलब आप लोग सेवन्थ में पढ़ोगे फाइबर टू फैब्रिक, फिर एट्थ में आप लोग इसी फैब्रिक के और बहुत सारे पार्ट को पढ़ोगे। तो इसमें तो अभी हमें पढ़ना है कि फैब्रिक कैसे बनता है, वूल कैसे बनता है, रुई, ऊन कैसे बनता है, रुई कैसे बनती है, वगैरह वगैरह वगैरह। ठीक है। हेलो राजकुमार कनौजिया। सारे बच्चे नहीं आए सेवन्थ के हैं, सब सो रहे हैं। सो, देखो, आप सबको पता ही है आपको ऊन कहाँ से मिलता है। ऊन कहाँ से मिलता है? भेड़ से, याक से, है ना। ऐसे ही अलग अलग फैब्रिक, अलग अलग फाइबर अलग अलग जगहों से मिलते हैं। अगर मैं ऊन की बात करूं, वूल की बात करूं, तो वो मुझे मिलता है फ्लीस। फ्लीस क्या होता है? बाल। किसके बाल? शीप के और याक के बाल। अगर मैं रेशम की बात करूं तो रेशम मुझे कहाँ से मिलता है? रेशम मुझे मिलता है ककून से। जो सिल्क के कीड़े होते हैं, सिल्क सिल्क के कीड़े होते हैं, उनके ककून से मिलता है। ठीक है। तो ऐसे ही बहुत सारे अलग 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 ऑर्गेनिज्म हैं, अलग अलग जानवर हैं, जिनसे हम लोगों को क्या मिलता है? फैब्रिक मिलता है। हम क्या मिलता है? फैब्रिक मिलता है। तो पहला फैब्रिक है हमारा, या फाइबर है हमारा, animal fibre, wool and silk, ऊन और रेशम। ओके सुमन, ओके मनीष, ऊन और रेशम। ऊन कहां से मिलता है, रेशम कहां से मिलता है? ऊन हमें कहां से मिलता है? ऊन हमें मिलता है भेड़ से, बकरी से, याक से, और भी बहुत सारे ऐसे जानवर हैं जो हमें ऊन देते हैं, वूल देते हैं। ठीक है। और ऊन को हम क्या करते हैं, ऊन कहाँ से निकाला जाता है? उनके शरीर में जो बाल होते हैं उससे ऊन निकाला, उसका एक पूरा प्रोसेस हम आगे पढ़ेंगे। वहां से बालों को, बाल को निकाला जाता है, फिर उसको ऊन में बदला जाता है। ठीक है।
अब ये जो अलग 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 ऑर्गेनिज्म है, भेड़ हो गया, बकरी हो गई, याक हो गया, तो ये सब जो ऑर्गेनिज्म है ये सब हमें क्या देते हैं? ऊन देते हैं। तो ऊन तो आप सब बचपन से पढ़ते आ रहे हो। तो ऊन भी बहुत तरीके के होते हैं, कुछ चमकदार ऊन होते हैं, कुछ हल्के ऊन होते हैं, कुछ बहुत अच्छे ऊन होते हैं। तो फ्लीस मैंने आपको बता दिया, बाल, the coarse beard hair, the fine soft under hair close to skin. तो ये दो तरीके के बाल होते हैं, एक तो बिल्कुल जो उनकी स्किन से लगा हुआ है, एक वो वाला, और एक जो ऊपर ऊपर से होता है। तो दोनों से दो अलग अलग तरीके के वो ऊन को बनाते हैं। उसका प्रोसेस है, ऊन को बनाने का एक पूरा प्रोसेस है, उसको हम पढ़ेंगे आगे, ठीक है। उसके बाद जो ये जो ऊन, ये जो हमने फाइबर निकाला, इसको हम, इससे हमने क्या बनाया? ऊन बनाया। इससे हमने क्या बनाया? ऊन बनाया, ठीक है। उसके बाद बहुत ही ज्यादा सिलेक्ट, मतलब किसी भी भेड़ का बाल नहीं लेते हैं, बहुत सिलेक्टेड भेड़ें होती हैं, बहुत ही ज्यादा सिलेक्टेड भेड़ होती हैं। The process of selecting parent from obtaining special characters in their offspring such as soft under hair in sheep is termed selective breeding. और इसको क्या कहा जाता है? सेलेक्टिव ब्रीडिंग कहा जाता है। मतलब हर एक भेड़ से नहीं लिया जाता, जिनके हमें लग रहा है कि भाई इनके बाल सही हैं, इनसे अच्छा ऊन निकल सकता है, उनसे लिया जाता है। और पता है आप लोगों को भेड़, भेड़ को क्यों पाला जाता है? भेड़ को क्यों पाला जाता है? भेड़ को ज्यादातर तो गोश्त के लिए, मतलब मीट के लिए, और मीट के बाद, मीट से पहले किसके लिए? ऊन के लिए। ऊन के लिए पाला जाता है कि भाई पूरे सर्दियों में, गर्मियों में इनके बाल आते हैं, उसके बाद वो उनको बेच देते हैं, ठीक है, उनके बाद वो उसको बेच देते हैं। तो अलग-अलग तरीके के भेड़ अलग-अलग हिस्सों में मिलते हैं, ठीक है, अलग-अलग तरीके के भेड़ अलग-अलग हिस्सों में मिलते हैं। भारत के बहुत हिस्से हैं, कश्मीर में अलग, कहीं अलग। तो ये जो भेड़ें होती हैं, सिर्फ ये भेड़ें ही ऊन नहीं देती हैं, ऊन हमें और भी कई जगहों से मिलता है। तो और भी कई जगहों से कैसे? जैसे तिब्बत, लद्दाख, ठीक है, मोहेर, मोहेर एक ऐसा प्रजाति है जो हमें अंगोरा गोट, अंगोरा गोट एक प्रजाति है। किसकी प्रजाति है अंगोरा गोट? ये इस तरह की, इस तरह की भेड़ होती है, सॉरी बकरी होती है। ये अंगोरा गोट इस तरह की बकरी होती है और इस बकरी से भी हमें ऊन मिलता है। अंगोरा गोट, क्या नाम है उस प्रजाति का? अंगोरा गोट, ठीक है।
श्रीलता टाइम टेबल डाउनलोड कर लो बेटा, पाँच बजे क्लास है अब टेंथ की, और जिसका जो चैप्टर नहीं हो पाया है वो वीडियो देख लेना दोबारा। ऐसे ही कुछ ऐसी ये जो गोट्स होती है कहाँ मिलती है? हिली एरिया में मिलती है, जम्मू में, कश्मीर में, ऐसे हिली इलाकों में ये बकरियां मिलती हैं। जैसे ये भी एक नॉर्मल, हमारे यहाँ ऐसी गोट नहीं मिलेगी, ये पहाड़ी बकरियां हैं, ये पहाड़ी बकरियां हैं, ठीक है। ऐसे ही wool is also obtained from goat hair, the under fur of Kashmiri goat is soft. जो कश्मीर की जो बकरियां हैं उनके जो स्किन के साथ जो बाल होते हैं वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। और इन्हीं से पता है क्या बनाया जाता है? Famous pashmina shawl. Pashmina shawl बहुत ज़्यादा फेमस शॉल है। इन्हीं बकरियों के फर से ये शॉल बनाई जाती है, क्योंकि कश्मीरी जो बकरियां होती हैं वो उनके जो हेयर्स लाइक स्ट्रक्चर वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। और क्या बनता है उससे? फाइन शॉल्स, पश्मीना शॉल। क्या नाम है उसका? पश्मीना शॉल, ठीक है। क्या नाम है? पश्मीना शॉल। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टाइम टेबल है बच्चे, इसी वीडियो, हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टाइम टेबल है, वहां से डाउनलोड कर लो, उसके अकॉर्डिंग ऑनलाइन आना होता है। The hair on the body of camel, अब जो ऊंट होता है, जो ऊंट होता है उसके शरीर में जो बाल होते हैं उससे भी ऊन निकाला जाता है। और ऐसे कुछ फेमस फेमस कैमल है, ललामा, अल्पाकासा, ललामा और अल्पाका। ये ललामा और अल्का, अल्पाका कहाँ मिलता है? साउथ अमेरिका में। ये जो ऊंट है कहाँ मिलते हैं? साउथ अमेरिका में। इनसे भी हमें ऊन मिलता है। तो सिर्फ बकरी ही ऊन नहीं देती, सिर्फ भेड़ ही ऊन नहीं देते, ठीक है। कश्मीर की बकरियां भी देती हैं, ऊंट भी ऊन, ऊन देते हैं, ठीक है। डन। उसके बाद वो भेड़ किस, देखो याक, ये लद्दाख में मिलते हैं। ये कहाँ मिलते हैं? लद्दाख में। इनके भी जो बाल होते हैं उनसे ऊन बनाया जाता है। ये जो मैंने अभी दो तरह के ऊंट बताए थे, इनके भी बालों से क्या बनाया जाता है? ऊन बनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद ये, ये भी ऊंट है, ललामा, ये भी ऊंट है, अल्पाका, ये भी ऊंट है। कहाँ मिलते हैं?
कहाँ मिलते हैं? साउथ अमेरिका में। इनके बालों से भी ऊन बनाया जाता है, ठीक है, इनके बालों से भी ऊन बनाया जाता है। हाँ बिल्कुल, कैमल भी ऊन देता है, आपको पता नहीं होगा मुझे लग रहा है, बट कैमल भी ऊन देता है, ठीक है। क्लियर, समझ में आया? तो हम लोग अलग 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 जानवरों की ब्रीडिंग करते हैं। तो जो ये ऊनों का व्यापार करते हैं ना, बेटा यूट्यूब पे आ रही है क्लास, मैं खुद देख रहा हूँ। जो ऊनों का व्यापार करते हैं वो लोग क्या करते हैं, भेड़ बकरियां पालते हैं। जो लोग ऊन का व्यापार करते हैं वो भेड़ बकरियां पालते हैं, ठीक है। वो जो जिस इलाके में रहता है वहां पे जिस तरीके की भेड़ बकरियां मिलते हैं वो उनको वैसे पालते हैं। अब जैसे समझो मुझे मछली पालन करना है तो मुझे मछलियां पालनी पड़ेगी। अब मुझे ऊन बेचना है तो मुझे भेड़ों को पालना पड़ेगा, बकरियों को पालना पड़ेगा, ठीक है। From fibre to wool, for obtaining wool sheep are reared. जो भेड़ होती है उनके बालों को क्या किया, ट्रिम किया जाता है। Their hair is cut and process into wool. उनके बालों को निकाल के उनसे ऊन बनाया जाता है। तो उसका एक पूरा प्रोसेस है। Rearing and breeding of sheep. If you have travel to hill in Jammu Kashmir, Himachal Pradesh, Uttaranchal, Arunachal Pradesh, Sikkim और the plains of Haryana, Punjab, Rajasthan, Gujarat, वहां पे हमने बहुत सारे चरवाहे देखे हैं जो अपने भेड़ों को लेकर घूमते रहते हैं। Apart from grazing sheep, rearer also feed them on a mixture of pulse. दाल खिलाई जाती है, कॉर्न, जवार, ठीक है, और भी उन्हें बहुत सारी चीजें खिलाई जाती है। और जब सर्दियां आती हैं, जब ये सर्दियां आती हैं, इन्हीं भेड़ों को वो क्या करते हैं, अंदर रख देते हैं और उन्हें सूखा चारा और पत्ते खिलाते हैं। रियर का मतलब होता है उनका चरवाहा करना, ठीक है। तो ये जो शीप होती हैं इनको अलग अलग पार्ट में अलग अलग तरीके से रियरिंग किया जाता है। रियरिंग मतलब उनके बालों को निकालना, उनके बालों को निकालना, ठीक है, फिर उनको बेचना, इस तरीके से। बहुत सारी शीप दे रखे, देखो ये कुछ शीप की क्वालिटी है, ये कुछ भेड़ों की प्रजातियां हैं, जैसे लोही, लोही भेड़ जो है सबसे अच्छा ऊन देती है और कहाँ मिलती है, राजस्थान और पंजाब में, ठीक है, राजस्थान और पंजाब में। रामपुर बुशेर, ठीक है, इसके भूरे रंग के बाल होते हैं और ये यूपी और हिमाचल प्रदेश में मिलती है। नली, नली के जो नली जो ब्रीड है इसके बालों से कारपेट बनाया जाता है, महंगे महंगे कारपेट, ये भी राजस्थान, हरियाणा और पंजाब में मिलते हैं।
बक्करवाल, बक्करवाल जो भेड़ है उसके बा-, बालों से, उसके फ्लीस से शॉल बनाई जाती है। ये जम्मू कश्मीर में मिलता है, पश्मीना शॉल। मरवारी या मारवाड़ी, मारवाड़ी जो भेड़ है उसका इस्तेमाल नॉर्मल ऊन बनाने में किया जाता है, गुजरात में मिलती है। और पटनवाड़ी का इस्तेमाल हौजरी, हौजरी के चीजें बनाने में किया जाता है और ये भी गुजरात में। तो अलग-अलग भेड़ अलग-अलग प्रजाति करती है, ठीक है, क्लियर, ठीक है। तो अलग-अलग भेड़ें अलग-अलग तरह की ऊन पैदा करती है और अलग-अलग तरीके से हम लोग उसका इस्तेमाल करते हैं। हाँ बेटा, कॉपी में नोट कर लेना, जिनके पास बुक है वो तो बुक से पढ़ ही लेंगे। तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है, एक फाइबर से ऊन बनाने का पहला स्टेप क्या होता है? तो पहला स्टेप होता है the fleece of the sheep along with the thin layer of skin is removed from its body, और इसको शियरिंग बोलते हैं। मतलब अगर मेरे पास उसकी भेड़ है, अब मैं उसके शरीर से उसके बालों को अलग करूंगा, अब मैं उसके शरीर से उसके बालों को अलग करूंगा। हौजरी बेटा एक सामान है, हौजरी के आइटम्स होते हैं, ठीक है। तो मैं उसके शरीर से उसके बालों को अलग करूंगा, उसको क्या कहा जाता है? शियरिंग कहा जाता है। इसके लिए मशीन्स आती हैं, जैसे ट्रिमिंग, जैसे हम लोग दाढ़ी वगैरह साफ करते हैं, ऐसे उनके बालों को साफ किया जाता है, उनके शरीर से उनके बालों को साफ किया जाता है, ठीक है। और उसके बाद, उसके बाद वो जो बाल होते हैं उसको हम लोग, उससे हम लोग क्या बनाते हैं? फाइबर बनाते हैं। तो शियरिंग का स्टेप समझ में आया। स्टेप वन क्या है आपका? शियरिंग। स्टेप वन क्या है आपका? Shearing. Step two, the sheared skin with his hair is thoroughly washed in tank to remove grease, dust. This is called scouring. अब हमने बाल तो अलग कर लिए, अब उन बालों को धोना, साफ करना, ये सब चीज अगला स्टेप। गंदगी ना बचे, वो धूल मिट्टी में घूमते हैं, इसको बोलते हैं स्काउरिंग। इसको क्या बोलते हैं? स्काउरिंग। और ये किनसे करे जाते हैं? बड़ी-बड़ी मशीनों से करे जाते हैं। ये किनसे करे जाते हैं? ये बड़ी-बड़ी मशीनों से करे जाते हैं। देखो अभी आगे दिखाता हूं फिर सारे स्टेप्स। उसके बाद स्काउरिंग करने के बाद शॉर्टिंग, स्टेप थर्ड, बाल निकाला, बालों को धोया, उसके बाद शॉर्टिंग। अब इसमें क्या होता है? Hairy skin is sent to factory where hair is different texture separated और शॉर्टेड। अब अलग-अलग तरह के बालों को अलग किया जाता है। जब बाल ट्रिम किए जाते हैं तब अलग-अलग तरह के बालों को अलग किया जाता है, ठीक है। उसके बाद द स्मॉल, चौथा स्टेप, अब जो फाइबर बच गया उनको निकाला जाता है और उनको बांधा जाता है मशीन के थ्रू, ठीक है। और ये इनसे बनता है स्वेटर, जो आपका ऊन होता है क्या बनता है फिर इससे? स्वेटर बनता है। अब, अब तो वो तैयार है फाइबर बनाने के लिए।
उसके बाद जो फाइबर होता है उसको सुखाया जाता है, कलर मिलाया जाता है उसमें, ठीक है। गोट इज ब्लैक, ब्राउन और व्हाइट, क्योंकि कई बार क्या होता है कुछ भेड़ें भूरी होती हैं, कुछ भेड़ें काली होती हैं, कुछ भेड़ें सफेद होती हैं। ओके सचिन, ठीक है, तो thank you so much Sachin. तो पांचवा स्टेप ये हुआ, कलरिंग हो गया। और छठे स्टेप में क्या होता है, उन्हीं सभी फाइबर को स्ट्रेट किया जाता है, अच्छे से कॉम्ब किया जाता है कि वो बिल्कुल स्मूथ हो जाए, और उनको आखिरकार किसमें बदल दिया जाता है, ऊन में बदल दिया जाता है, वुलन क्लोथ में बदल दिया जाता है। तो देखो पहला स्टेप भेड़ से उसके बाल को अलग किया, पहला स्टेप। दूसरा स्टेप स्काउरिंग, अब उन जो बाल जो निकाले उसको हमने धोना शुरू कर दिया, उसमें धूल मिट्टी, ठीक है, ये हो गया। तीसरा स्टेप, अब जो मशीन्स हैं उसको खींच खींच के, उन्हीं बालों को खींच खींच के शॉर्ट किया जाता है और उनसे क्या बनाया जा रहा है, अब रेशे बनाए, रेशे निकाले जा रहे हैं। क्या निकाले जा रहे हैं, रेशे, स्काउरिंग। और उसके बाद उसको रोल किया जाता है, रोल करके यार्न, मतलब ये अब ये धागे बन गए। इस तरीके से एक बाल को अलग-अलग प्रक्रियाओं से ले जाकर, ठीक है, अलग-अलग प्रक्रियाओं से ले जाकर एक किसमें बदला जाता है, एक कह सकते हो कि, अ, धागों में बदल दिया। तो पहला प्रोसेस शेयरिंग, उसके बाद स्काउरिंग, उसके बाद शॉर्टिंग, उसके बाद उसको साफ करना, उसके बाद कलरिंग करना, उसके बाद रोल बना दिया धागों का। और जब मम्मी स्वेटर सिलती है तो यही रोल लेके आती है, ठीक है, जब मम्मी स्वेटर सिलती है तब यही रोल लेके आती है। समझ में आया आपको? समझ में आया भाई कैसे एक भेड़ के बाल को बदला जाता है, किसमें, एक रोलिंग, मतलब कह सकते हो धागों में। साक्षी, प्रेरणा, प्रतीक्षा, संजना, बहुत बढ़िया। तो ये तो आपको करने ही है सारे, जिनके पास बुक है वो तो कर ही रहा है, जिनके पास बुक्स नहीं भी है वो ये वीडियो देख लें। और कल सैटरडे है, फिर परसों संडे है, तो दो दिन तो क्लास नहीं होती। कल की एक्टिविटी जो है वो अपलोड हो जाएगी, कल की जो एक्टिविटी है, कल की एक्टिविटी अपलोड हो जाएगी, ठीक है। तो आप वो एक्टिविटी कर लेना, और नंबर आपको पता ही है, एक्टिविटी में नंबर दे दिया जाता है, उस नंबर पे उस एक्टिविटी को भेज देना, ठीक है बच्चे, उस नंबर पे उस एक्टिविटी को भेज देना। देन ओके, हाँ अमृता पोलो बेटा, यस, आप लोग नोट्स बनाइए इसके, जैसे आप जब वीडियो देखते हैं तो आप लोग इसके नोट्स बनाइए, कॉपी में लिखिए, ठीक है। करना तो आपको ही है, हम तो समझा सकते हैं, समझा ही रहा हूँ, ठीक है। तो इसके नोट्स बनाइए, इसके क्वेश्चन आंसर्स तो मैं करवाऊंगा ही, वो कीजिए। उसके बाद थोड़े दिनों में आप लोगों को असाइनमेंट मिल जाएंगे, हिंदी मीडियम वालों को अलग, इंग्लिश मीडियम वालों को अलग, ठीक है। क्वेश्चन आंसर्स आपको क्विज टाइप में मिल जाएंगे, ठीक है भाई। बेटा इंग्लिश ग्रामर की क्लास ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे होती है। तो जिन भी बच्चों को टाइम टेबल नहीं पता, डिस्क्रि-, मैं दिखा देता हूँ, काफ़ी बच्चे को कंफ्यूजन रहती है कि कहाँ मिलता है टाइम टेबल। तो टाइम टेबल बेटा ऐसे मिलता है, आप ऐसे यूट्यूब खोलना, ठीक है, आप यूट्यूब खोलना और यूट्यूब खोलने के बाद वहाँ पे सर्च करना Smiley Sir, यूट्यूब पे सर्च करना Smiley Sir. सर्च करने के बाद आ, आपको यहाँ पे चैनल मिलेगा मेरा, चैनल पे क्लिक करना, इसको सब्सक्राइब करना, फिर यहाँ पे क्लिक करना, इसको ऑल करना। फिर ये ऊपर देखो, ये आपको प्लेलिस्ट दिख रही है, प्लेलिस्ट दिख गई, इसमें अपनी क्लास में जाना, जैसे अभी ये वाली वीडियो चल रही है, ठीक है। फिर इसी वीडियो के यहाँ पे देखो डिस्क्रिप्शन में क्लिक करोगे ना, ये देखो नीचे आपको दिख रहा है, ये तो वेबसाइट है जिसमें मैं रोज टाइम टेबल डालता हूँ, रोज के लिंक डालता हूँ। ये वेबसाइट को सेव कर लेना, किसी भी ग्रुप में शेयर कर लेना, ठीक है बच्चे। उसके बाद ये रहा टाइम टेबल, यहाँ आपको इसको आप क्लिक करोगे, जब इसको आप ऐसे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद ये इस तरह से ओपन हो जाएगा। और ओपन होने के बाद कोई भी आपकी जीमेल आएगी और ये टाइम टेबल इस तरीके से डाउनलोड हो जाता है, ठीक है। ये टाइम टेबल डाउनलोड हो जाता है, इसको आप सेव कर लेना। उसके बाद जैसे अगर आप इसको क्लिक करोगे, वेबसाइट को क्लिक करोगे, ये जो वेबसाइट है ये वाली, ये जो वेबसाइट, ये वाली जो वेबसाइट है ये, ये वाली, इसको जब आप क्लिक करोगे इसको, तो इसको जब आप क्लिक करोगे तो फिर ये दोबारा एक और फॉर्म खोलेगा, ठीक है।
और यहाँ पर देखो सारे लिंक, देखो उनतीस तारीख का दिखा रहा है, उनतीस तारीख है ना, यहाँ पर ऐसे सारे लिंक होंगे। देखो जैसे अभी तीन बजे वाली क्लासेस पे मैं क्लिक करूंगा तो ऑटोमेटिकली यूट्यूब खुल जाएगा और यूट्यूब में ही मैं आज की क्लास में खुद ही आ जाऊंगा, ठीक है। तो ये वाली वेबसाइट आप लोग सेव रखना, ये जो वेबसाइट है ना, ये वाली जो वेबसाइट है, इस वेबसाइट को आप लोग कहीं चैट में सेव कर लो ताकि आप रोज इस वेबसाइट को खोलो और आपको यहाँ पे रोज के लिंक मिल जाएंगे, कौन सी क्लास होनी है। जैसे कल इसमें आपको कौन सा लिंक मिलेगा, कल आपको इसमें लिंक मिलेगा किस चीज का, एक्टिविटी का लिंक मिलेगा, ठीक है बच्चे। तो यहाँ पे सब कुछ है। और जैसे आप इंस्टाग्राम खोलोगे तो इंस्टाग्राम पे भी आपको स्टोरीज मिल जाती हैं। इंस्टाग्राम पे भी आपको यहाँ पे मेरी फोटो पे क्लिक करोगे यहाँ पे तो आपको जैसे यहाँ पे जाओगे ऑनलाइन कम्युनिटी, तो इसके अंदर देखो सारी अपडेट है पहले से ही, यहाँ पे आपको सब मिल जाएगा। तो सब कुछ अपलोड हो रखा है, ठीक है। आईडी पासवर्ड सब कुछ यहाँ पे डला हुआ है पहले से ही, ये आईडी पासवर्ड है। तो आप उसको खोलेंगे तो आपको पता चलेगा, और आप देखोगे सिर्फ ऐसे बोलोगे तो कभी भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है भाई। ठीक है बच्चों, क्लियर हो गया। तो क्योंकि बच्चे वेट करते हैं कि मैं मैसेज भेजूं, तो बेटा मैं मैसेज भेजूंगा तो वो तो पता नहीं कब भेजूंगा, ठीक है। तो इसलिए आप लोग खुद डाउनलोड कर लिया करो। वो वेबसाइट बनाने का मकसद ही यही है। वेबसाइट से क्या होता है, वेबसाइट आपने खोली, मैं बस यहां से चेंज करूंगा अपने यहां से, वहां से जो भी वेबसाइट खोलेगा उसको दिख जाएगा, ठीक है। सर कोरोना वायरस को कोविड नाइनटीन क्यों बोलते हैं? बेटा इसकी फुल फॉर्म है ये कोरोना वायरस ऑफ इंडिविजुअल, 2019 में आया था ना इसलिए। सो, ये आपका आज का पार्ट था, शीप वाला पार्ट था ये आज का, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे रेशम निकलता है, रेशम के बारे में पढ़ेंगे, रेशम का कीड़ा, रेशम बनता कैसे है, ठीक है। तो इसमें हमें दो चीजों के बारे में पढ़ना है, ऊन के बारे में और रेशम के बारे में। अगला पार्ट जो होगा उसमें किसमें रेशम का होगा, ठीक है। क्लियर? ठीक है भाई, यूट्यूब समझ में आ गया, मैं स्क्रीन ऑफ कर रहा हूं। तो जिन बच्चों को जिन बच्चों को जैसे लास्ट में हमने स्टोरीज करी थी ना, तो जिन बच्चों को स्टोरीज करनी हो, स्टोरीज सीखनी हो, वो बच्चा छह बजे जूम पे मत आना, छह बजे छह बजे यूट्यूब पे ऑनलाइन आ जाना, वहां पे स्टोरीज होती हैं। तो उसमें हम लोग अलग अलग चीजें सिखाते हैं, मतलब वोकैबुलरी ये सब चीजें। तो छह बजे आप सभी जूम पे मत आना, यूट्यूब पे ऑनलाइन आ जाना, वहां पे स्टोरीज चल रही होगी, ठीक है। और जिन बच्चों ने अभी तक ग्रुप नहीं बनाया वो ग्रुप बना लो, मेरा नंबर आप सबके पास है ही, ठीक है। आज छह बजे, ठीक है, मेरा नंबर आप सबके पास है।
नंबर है nine eight one zero four two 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 eight seven, ठीक है। जिन्होंने अभी तक ग्रुप नहीं बनाया वो बच्चे ग्रुप बना लो और मेरे को ऐड कर लो ताकि मैं एक बार वेबसाइट भेज दूं, ठीक है। एक बार वेबसाइट का लिंक भेज दूंगा, फिर आप लोग ऑटोमेटिकली वेबसाइट ओपन करके रोज देख लोगे। डन, ठीक है भाई। तो कल सैटरडे है, कल आपका वो है एक्टिविटी है, वेबसाइट पे आपको एक्टिविटी मिल जाएगी। संडे को पीटीएम है, तो पीटीएम की भी लिंक आपको वेबसाइट पे ही मिल जाएंगे। और जिनके पेरेंट्स ने पहले पीटीएम अटेंड करी थी उनका तो ग्रुप बन ही गया है, ठीक है बच्चों। सो जो जो यूट्यूब पे है फटाफट से एक बार लाइक कर दो वीडियो को और सब्सक्राइब कर देना चैनल। मिलते हैं शाम को छः बजे दोबारा, ठीक है, छः बजे मिलेंगे दोबारा। यूट्यूब पे आना लेकिन, क्योंकि जूम फुल रहेगा। यूट्यूब पे मिलेंगे शाम को छः बजे। Bye bye.